जय हिंद दोस्तों, आज आप लोग के लिए लेकर के हैं 12th class का chemistry का modal set. Most important question है दोस्तों, ये इंटरनेट द्वारा जारी किया गया modal set है। तो एक ये modal set आपके लिए बहुत फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि इस बार modal set से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को देखते हैं और सोल्व करते हैं। स्वागत है हमारे इस चैनल एबी मैथमेटिक्स क्लास में। तो चलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन देखते हैं और सोल्व करते हैं। पहला क्या है, रवा कितने प्रकार के होते हैं? दो, छः, चार या तीन। तो रवा जो होते हैं, रवा तीन प्रकार के होते हैं ना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एच टू ओ यानी बर्फ में किस प्रकार का अपबंध पाए जाते हैं? तो ये पाया जाता है दोस्तों एच टू ओ, यानी यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है एच टू ओ में। जल में हाइड्रोजन बॉन्ड, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक फराडे विद्युत कितने कूलॉम के बराबर होता है? तो एक कूलॉम जो होता है दोस्तों, एक कूलॉम के बराबर होता है, एक, एक फराड जो होता है कितने कूलॉम के बराबर होता है? तो ये होता है छियानवे हजार पाँच सौ के बराबर, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रतिरोध के प्रतिलोम को कहते हैं। प्रतिरोध के प्रतिलोम यानी प्रतिरोध के इन्वर्स या उल्टा को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है चालकता को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांच नंबर क्वेश्चन क्या है, प्रबल वैद्युत अपघट्य में लेमडा एम का मान क्या होगा? तो ये मान होता है तनु घटने पर ये घटता है। लेमडा एम का मान जो होता है तनु विलयन का मान घटने पर घटता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। रासायनिक अधिशोषण होता है, कैसा रासायनिक अधिशोषण होता है? अनुत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय, वांडरवाल बलों के कारण या गैसों की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो राइट आंसर की बात कर ले तो रासायनिक अधिशोषण में अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होता है, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोहे का मुख्य अयस्क, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। लोहे का मुख्य अयस्क, तो लोहे का मुख्य अयस्क होता है hematite F E two O three, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। यदि दोस्तों आप मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों को साथ शेयर कर देंगे। तो देखिए दोस्तों एट नंबर क्वेश्चन क्या है, किस प्रकार के अयस्क का सांद्रण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पृथक्करण विधि द्वारा किया जाता है? किस प्रकार का अयस्क का सांद्रण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पृथक्करण विधि द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है अनुचुंबकीय कण या चुंबकीय कण, सल्फाइड अयस्क या सभी। तो ये किया जाता है सभी के द्वारा, सांद्रण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का पृथक्करण इन सभी के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कॉपर मोटे होते हैं, कॉपर सॉरी कॉपर मोटे में होता है तो क्या होता है? तो राइट आंसर की बात कर ले तो ये होता है सी यू टू एस तथा एफ ई एस होता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, आवर्त सारणी के ग्रुप पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा तत्व है? तो ग्रुप पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा तत्व है? तो ये तत्व होता है फास्फोरस, यानी पी बीस का राइट आंसर हो जाएगा। फास्फोरस होता है वर्ग पंद्रह में पी के अलावा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या बोला, डी ब्लॉक के तत्व को दूसरे किस नाम से भी जाना जाता है? तो डी ब्लॉक को दूसरे तत्व के नाम से, संक्रमण तत्व के नाम से भी जाना जाता है, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, जिंक है एक क्या है? संक्रमण तत्व, लैंथेनाइड, समान तत्व या एस ब्लॉक के तत्व? तो इसका राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो जिंक एक समान तत्व होता है, यानी ऑप्शन इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन, एम एन तीन प्लस एक ऑक्सीकारक है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? टी उनतीस लेवल आधा भरा होगा या ई ई जी लेवल पूर्ण रूप से भरा होगा, सी खाली डी कक्षक कारण होगा या सभी। तो राइट आंसर की बात कर ले तो इसका डी कक्षक जो होते हैं सो एम एन यानी पच्चीस होता है दोस्तों, या तीन और खाली का यानी यहाँ पे जो इक्कीस से लेकर के तीस तक होते हैं वो डी ऑर्बिटल में प्रवेश करते हैं, डी ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। एम एन एम एन पच्चीस है, प्लस माथा पे तीन लगा हुआ है यानी तीन डोनेट कर दिया जाएगा। फिर भी आपको तीन डोनेट करने के बाद यानी डी ही ऑर्बिटल में आएंगे तो डी ऑर्बिटल डी कक्षक के कारण होते हैं, यानी खाली डी कक्षक के कारण होते हैं ऑक्सीकरण। ऑप्शन सी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। K two Z N O H whole four का आई पी सी नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा potassium tetrahydrox hydroxy zincate two, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अल्किन के द्विबंध का पता लगाने को मिलता है, अल्किन के द्विबंध का पता लगाने को मिल, मिलाते हैं तो ये मिलाते हैं तरल बी आर टू यानी ब्रोमीन को B R two, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला देख लेते हैं दोस्तों। त्रिविमीय समन्वयता जिनका सामान्य अध्यारोपित वस्तु दर्पण प्रतिबिंब को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है प्रतिबिंब रूपता को, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्लोरोफॉर्म ऑक्सीजन से प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर देता है, तो क्लोरोफॉर्म जो है ऑक्सीजन से प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया करके क्या देता है? तो ये देता है फॉक्सजिन, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अल्कोहल और फिनॉल बनने में एल्केन एवं एरिन का एक हाइड्रोजन किससे प्रतिस्थापित होता है, यानी अलग हो जाता है? तो ये होता है ओ एच के द्वारा, यानी ऑप्शन इसका बी राइट आंसर हो जाएगा।
ग्लिसरॉल है, तो ग्लिसरॉल एक क्या होता है? तो ग्लिसरॉल होता है ट्राई हाइड्रिक एल्कोहल होते हैं, यानी राइट आंसर की बात कर ले तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बेंजीन का साधारण हाइड्रोक्सी व्युत्पन्न है, तो बेंजीन का साधारण हाइड्रोक्सी व्युत्पन्न यानी उल्टा क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है फेनॉल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। C H three O H C H three का आई पेशी नाम, यहाँ फिनॉल दिया दोस्तों और एक दो तरफ मेथिल मेथिल लगा हुआ और ओ एच ग्रुप हुआ, तो फिनॉल में डबल लगा हुआ है, यानी इसका राइट आंसर की बात कर लें तो राइट आंसर इसका ये आपका ए हो जाएगा, क्योंकि ओ एच के बाद सेकेंड पे भी सी एच थ्री मेथिल लगा हुआ है और पाँच पे भी मेथिल लगा हुआ है, क्योंकि गिनने के बाद दोस्तों यहाँ पे गिनने के बाद यहाँ पे दो पे भी लगा हुआ, तीन चार पाँच एक एक दो तीन चार पाँच, तो दो पे भी और पाँच पे भी मेथिल लगा हुआ, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। टू और पाँच di methyl phenol right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर क्वेश्चन क्या बोला दोस्तों, क्लोरोएथेन अमोनिया से अभिक्रिया कर देता है, जो क्लोरोएथेन अमोनिया से अभिक्रिया करके देता है यानी क्या देता है, तो ये देता है एथेनेम एथेनेमिन, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Amide L I A L H four के अवकृत कर देता है, क्या कर देता है, तो राइट आंसर की बात कर लें तो ये एल्किल एमिन को अलग कर देता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला question H C double O H का I P S C नाम, वेरी सिंपल क्वेश्चन दोस्तों। एच सी डबल एच इसका I P S C नाम, तो इसका I P S C नाम होता है फॉर्मिक अम्ल, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑक्जेलिक अम्ल का I P S C नाम, तो ऑक्जेलिक अम्ल का I P S C जो नाम होता है ये होता है इथेन डाइओइक अम्ल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अगला देख लेते हैं। मिथाइल नाइट्राइल का सूत्र, very simple question, methyl nitrile का सूत्र, तो ये मिथाइल नाइट्राइट का सूत्र होता है C H three C N, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। साधारण कार्बोक्सिलिक अम्ल जल में घुलनशील होता है क्योंकि उनके बीच होता है, क्या होता है, सहसंयोग बंधन, हाइड्रोजन बंधन, आयनिक बंधन या इनमें से कोई नहीं। तो ये होता है साधारण कार्बोक्सिलिक अम्ल के बीच ये होता है आपका हाइड्रोजन बंधन, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इसका।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है? फ्रुक्टोज का सूत्र, तो फ्रुक्टोज का सूत्र क्या होता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन दोस्तों। तो फ्रुक्टोज का सूत्र होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। यहाँ पे राइट आंसर की बात कर लें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, फ्रुक्टोज का सूत्र। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो जलकित होकर तीन होकर तीन से दस मोनोसैकेराइड बनाता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे दोस्तों कार्बोहाइड्रेट जो जलकिंत यानी जल में मिल करके तीन से दस मोनोसैकेराइड बनाता है क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ओलिगोसैकेराइड, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एमिनो अम्ल में दो सक्रिय मूलक होते हैं, पहला C double C double O H और दूसरा, तो दूसरा क्या हो जाएगा? तो दूसरा हो जाएगा दोस्तों एन एच टू। यहाँ पे था कि एमिनो अम्ल में दो सक्रिय मूलक होते हैं, पहला सी डबल ओ एच यानी अम्ल का ग्रुप हो गया और दूसरा होता है तो एन एच टू का, क्योंकि एमिनो अम्ल से संबंधित है एन एच टू हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर देख लेते हैं। अल्फा एमिनो अम्ल के पॉली पॉलीमर को क्या कहते हैं? तो पॉलीमर को कहते हैं, क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन कहते हैं। ए अल्फा एमिनो अम्ल के पॉलीमर को क्या कहते हैं? तो प्रोटीन कहते हैं, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। पॉलीथीन किसका बहुलक है? तो ये दोस्तों ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन आप लोग के लिए क्वेश्चन, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है? रबड़ स्टार्च सेलुलोज एवं प्रोटीन है। रबड़ स्टार्च सेलुलोज एवं प्रोटीन है तो क्या है? तो राइट आंसर की बात कर ले तो ये होते हैं प्राकृतिक पॉलीमर होते हैं, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ब्यूना एन तथा ब्यूना एस एक प्रकार का है। वेरी सिंपल क्वेश्चन दोस्तों और इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है ये। तो ये होते हैं यानी संश्लेषित रबड़ होते हैं ब्यूना एन और ब्यूना एस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ज्वर कम करने में प्रयुक्त दवा, ज्वर यानी बुखार को कम करने में प्रयुक्त दवा को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है ज्वरहारी, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, सोलर सेल में उपयोग किए जाने वाला पदार्थ में होता है। तो सोलर सेल में प्रयोग में उपयोग में किए जाने वाला पदार्थ होता है, ये होता है सिलिकॉन, यानी ऑप्शन बी इसका एस I, S I को सिलिकॉन बोला जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कैल्शियम फ्लोराइड के संरचना के धनात्मक धनायन तथा ऋणायन का कोऑर्डिनेशन संख्या क्रमशः होता है। तो इसकी राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो ये हो जाएगा आठ तथा चार हो जाते हैं, यानी ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला, निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्य गुणधर्म गुण नहीं है, यानी कौन सा अनुसंख्या गुण नहीं है? प्रसरण दाब, क्वथनांक का उन्नयन, वाष्प दाब, हिमांक का अवनमन। तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो ये वाष्प अवनमन जो होते हैं अणु का गुण नहीं है, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन, एक घोल जिसमें छः ग्राम यूरिया नब्बे ग्राम जल में उपस्थित है उसका वाष्प दाब के अपेक्षित अवनमन निम्नलिखित के निम्नलिखित में किसके बराबर है? तो देखिए दोस्तों इसके लिए फॉर्मूला की मदद से निकालना पड़ेगा। इसकी राइट आंसर निकालने पे जो आता है, इसकी राइट आंसर की बात करें तो ये आता है जीरो दशमलव जीरो टू पर टू, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला, निम्नलिखित में कौन लैंथेनाइड अनुचुंबकीय है? तो लैंथेनाइड अनुचुंबकीय यहाँ पे बताना है, तो ये हो जाएगा दोस्तों option C E U plus two plus हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लैंथेनाइड ग्रुप का है यहाँ पे और अनुचुंबकीय बताना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विशिष्ट चालकता की इकाई होती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विशिष्ट चालकता की इकाई होती है, तो विशिष्ट चालकता की इकाई होती है दोस्तों O M O H M inverse C M inverse, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं क्या बोला, निम्नलिखित में कौन जलीय माध्यम में रंगहीन घोल बनाता है, कौन बनाता है? तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो राइट आंसर हो जाएगा एस सी थ्री प्लस, रंगहीन माध्यम यानी रंगहीन जिसमें कोई रंग नहीं, तो जो इसका डी ऑर्बिटल पूर्ण रूप से भरा होता है दोस्तों वही रंगहीन घोल बनाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या बोले यहाँ पे, पाँच प्रतिशत केन शुगर जिसका अनुभार दो तीन सौ बयालीस एक्स के एक प्रतिशत के घोल के साथ आइसोनो आइसोटोनिक है, तो एक्स अणु का भार क्या होगा? तो इसकी राइट आंसर की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अड़सठ पॉइंट चार हो जाता है, अड़सठ पॉइंट चार प्रतिशत। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं चौवालीस का। आइसोटोनिक सॉल्यूशन वे होते हैं जिनके बराबर होता है, तो ये बराबर होता है आपका आइसोटो है ना ऑस्मोटिक, ऑस्मोटिक के बराबर होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जीरो दशमलव एक M B A N O two whole two घोल का वांट हॉफ गुणांक दो दशमलव सेवन फोर है तो विघटन स्तर होगा। तो राइट आंसर की बात कर ले इसका दोस्तों तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी सत्तासी परसेंट हो जाएगा।
छियालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक जलीय घोल का हिमांक जीरो दशमलव एक आठ छः डिग्री सेल्सियस है। अगर के बराबर एक दशमलव आठ सिक्स और के बी बराबर जीरो दशमलव पाँच एक दो है तो इस जलीय घोल का क्वथनांक उन्नयन क्या होगा? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो पाँच एक दो, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर एन घोल पदार्थ के मोल की संख्या तथा एन यानी कैपिटल एन घोल के मोल की संख्या है तो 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 घुल के मोल पर भाज्य क्या होंगे? तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा स्मॉल एन बटा capital N plus small N. अब देखिए दोस्तों, विलेय को छोटे एन के द्वारा सूचित किया जाता है और विलायक को बड़े एन के द्वारा सूचित किया जाता है, और जब विलेय और विलायक मिलते हैं तो विलयन बनता है। तो यहाँ पे बोला घुल के यानी विलेय के, तो स्मॉल एन बटा कैपिटल एन प्लस एन सो सूचित कर दिया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर घोलक को बोल देते दोस्तों तो कैपिटल एन ऊपर हो जाता है और एन प्लस बड़ा एन नीचे हो जाता है, यानी ऑप्शन बी सी इसका राइट आंसर हो जाता है। अगर घोलक को पूछता है, यहाँ पे घोल था, घोल ले, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है, तो परमाणु द्रव्यमान बराबर क्या होता है? तो ये होता है परमाणु के इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योग के बराबर होता है परमाणु द्रव्यमान, ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस उनचास नंबर क्वेश्चन क्या बोला, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के ग्राम सम, समतुल्यांकों की संख्या को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं सामान्यता, सामान्यता को कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पचास नंबर क्वेश्चन, लीटर विलयन में विलेय के यानी एक लीटर विलयन में विलेय के ग्राम अणुओं की संख्या को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? ये कहते हैं मोलरता, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पर 18 ग्राम प्रति लीटर वाले ग्लूकोज विलयन का प्रसर्ग दाब दो दशमलव फोर सिक्स वायुमंडल है, वायुमंडल है तो ग्लूकोज का अणुभार, तो ग्लूकोज का अणुभार जो हो जाएगा ये हो जाता है 180, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सही है? तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो क्वथनांक उन्नयन से संबंधित यहाँ पे नियम दिया हुआ, राइट आंसर की बात करें विलय और विलायक से संबंधित, तो इसका राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो पी ओ माइनस पी बटा पी ओ बराबर के पी, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। P O but P O minus P S होता है बराबर पी ओ बटा के पी, यानी राइट आंसर ए हो जाएगा वाष्प दाब से संबंधित। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यूरिया का एक विलयन सौ दशमलव एक एट डिग्री सेल्सियस तथा वायुमंडलीय दाब पर उबलता है। यदि के एफ तथा के बी जल के लिए क्रमशः एक दशमलव एट सिक्स तथा जीरो दशमलव फाइव एक टू के जी ग्राम मोल प्र, मोल इनवर्स हो तो यह विलयन कितने ताप पर जमेगा? तो ये जम जाता है दोस्तों माइनस जीरो दशमलव six five four degree Celsius पर, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक मोल एक मोलल जलीय विलयन में विलेय का मोल प्रभाज हो जाता है। तो एक मोलल जलीय विलयन में विलेय का मोल प्रभाज हो जाता है तो ये हो जाता है ऑप्शन आपका जीरो दशमलव जीरो वन एट, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौवन नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी जीरो दशमलव जीरो एक एट। पचपन नंबर क्वेश्चन क्या बढ़ा? एक मोल के एल विलयन के क्षारीय माध्यम में K M N O four यानी potassium magnesium four potassium magnesium dioxide four, ये टेट्राऑक्साइड बोल सकते हैं दोस्तों कि कितने मोल अपचयित होंगे, तो ये अपचयित होते हैं एक, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या बढ़ा? दो द्रवों पी तथा क्यू के वाष्प दाब क्रमशः अस्सी तथा साठ है, तो तीन मोल पी और टू मोल क्यू को मिलाकर बनाए गए विलयन का कुल वाष्प दाब होगा। तो इसका राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो ये हो जाएगा बहत्तर के बराबर, इन ऑप्शन डी इसका राइट आंसर देगा टोर, बहत्तर टोर। संतावन number question very very important question है। हिमांक का अवनमन स्थिरांक है, तो हिमांक का अवनमन का स्थिरांक होता है। तो राइट आंसर की बात कर ले तो ये होता है सभी विलायकों के लिए स्थिर स्थिर होता है, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंठावन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। हिमांक के अवनमन की विधि का उपयोग किस प्रकार के पदार्थों के अनु अनुभार निर्धारण के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है आवाष्पशील द्रव्य के लिए किया जाता है हिमांक के अवनमन का उपयोग। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उनसठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी वाष्पशील द्रव्य के अनुभार का निर्धारण किया जा सकता है, तो ये किया जाता है दोस्तों विक्टर मेयर विधि से किया जाता है। किसी वाष्पशील द्रव के अनु, अनुभार का निर्धारण किया जाता है विक्टर मेयर विधि से, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साठ नंबर क्वेश्चन क्या बोला? हिमांक में अवनमन तथा क्वथनांक में उन्नयन पर आधारित अनुभार निर्धारण की विधियां इस प्रकार के पदार्थों के लिए उपयुक्त होती है, तो यह प्रयुक्त किसके लिए होती है? तो ये प्रयुक्त होता है दोस्तों आवाष्पशील अविद्युतीय विच्छेदन के लिए होता है, विच्छेद के लिए, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या बोला, हिमांक के अवनमन विधि द्वारा अनुभार नि, निकालने की विधि को क्या कहते हैं? हिमांक के अवनमन विधि द्वारा अनुभार निकालने की विधि को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है क्रोयोस्कोपिक, क्रोयोस्कोपिक कहते हैं, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बासठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। घोलक की अपेक्षा घोल के हिमांक का मान होता है ज़्यादा होता है, कम होता है, बराबर होता है, बहुत कम होता है। राइट आंसर की बात कर लें तो दोस्तों यहाँ पे घोलक के अपेक्षा घोल के हिमांक का मान क्या होगा? तो घोलक घोल के हिमांक का मान कम होता है हमेशा, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी तनु विलयन के क्वथनांक में उन्नयन होता है, क्या होता है? सांद्रण के समानुपाती, सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती, यूनिवर्सल समानुपाती, इनमें से कोई नहीं। तो ये हो जाता है दोस्तों सांद्रण के समानुपाती, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तनु विलयन का क्वथनांक उन्नयन जो होते हैं सांद्रण के समानुपाती होते हैं, राइट आंसर ए हो जाएगा तिरसठ का। अगला क्वेश्चन चौंसठ, राउल्ट के नियम के अनुसार टीबी जो हो गया, टीबी बराबर के बी गुने एक क्रॉस एक हजार बटा बी गुने एम, जहाँ के बी जो कहलाता है क्या कहलाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो ये स्थिरांक कहलाता है, लेकिन कौन स्थिरांक कहलाता है? क्योंकि अनुपात में लगाया, समानुपाती हटाने के बाद के बी लगाया जाता है, तो राउल्ट का नियम है। तो यहाँ पे ये सिंपल है कि ये कहला जाएगा क्वथनांक उन्नयन से संबंधित है, तो ये उन्नयन स्थिरांक कहला जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पैंसठ नंबर क्वेश्चन क्या बोला दोस्तों, चूंकि शुद्ध विलायक की अपेक्षा विलयन का वाष्प दाब कम होता है, इसलिए दाब, इसलिए दाब यानी क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी विलयन शुद्ध विलायक के क्वथनांक बिंदु के ऊपर ही उबलेगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंसठ का। तो चलिए छियासठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सभी शुद्ध पदार्थ हैं, सभी शुद्ध पदार्थ के क्या हो गए? तो हिमांक तथा क्वथनांक बिंदु निश्चित होते हैं, हिमांक क्वथनांक बिंदु परिवर्तनशील होते हैं, या हिमांक तथा क्वथनांक बिंदु अनिश्चित होते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो छियासठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सभी हिमांक हिमांक तथा क्वथनांक बिंदु निश्चित होते हैं, ये सभी शुद्ध पदार्थों के लिए होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि द्रव एच सी एल का घनत्व एक दशमलव एक सेवन जी एम प्रति सी सी हो तो इसकी मोलारता होगी। तो इसकी राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो राइट आंसर ये हो जाएगा बत्तीस दशमलव जीरो फाइव, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़सठ number question, two point five litre एक एम तीन litre zero point five M N A O H यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के मिश्रण की मोलारता होगी। तो मोलारता क्या होगी? तो राइट आंसर की बात कर ले दोस्तों तो ये होती है zero point seven three M millilitre, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, किसी विलयन का वाष्प दाब होता है, तो किसी विलयन का वाष्प दाब क्या होता है? तो ये होता है शुद्ध विलायक के वाष्प दाब से कम होता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए लास्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक एम जी प्रति लीटर बराबर होता है, क्या होता है? तो एक एम जी प्रति एक एम जी प्रति लीटर के बराबर हो जाता है पी पी एम, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे वीडियो कैसा लगा। यदि और कोई टॉपिक पे वीडियो चाहिए कोई सिलेबस पे तो कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। और एक आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे हौसलों को बढ़ाता है। धन्यवाद दोस्तों।